नमस्कार, आप देख रहे हैं eye india और मैं हूँ पंकज सिंह गौर। मजबूत प्रत्याशियों की कमी से जूझ रही भाजपा ने सीतापुर में गैर दलों के मजबूत नेताओं को पार्टी में शामिल करने का भरपूर प्रयास किया, लेकिन वह नाकाम रही। यह हाल तब है जब देश और प्रदेश में भाजपा की सरकार है। सीतापुर में पार्टी के चार सांसद, छह विधायक हैं, तब भी विधानसभा सीटों पर प्रत्याशी घोषित करने में अन्य दलों से फिसड्डी साबित हो रही है। यही कारण है कि भाजपा सपा के नेताओं को लपकने के लिए जैसे बैठी हुई हो। उदाहरण के तौर पर बिस्वा में भाजपा के विधायक महेंद्र यादव के रहते हुए और पार्टी से टिकट के अन्य मजबूत दावेदार होते हुए भी भाजपा ने सपा के पूर्व विधायक निर्मल वर्मा को आनन फानन में पार्टी में शामिल कराकर टिकट भी दे दिया। सिधौली विधानसभा सीट पर तो भाजपा इस बात का मानो इंतजार ही कर रही थी कि सपा के पूर्व विधायक मनीष रावत का टिकट कटे और वह मनीष रावत को लपक ले। इसके अलावा तीन ऐसी कौन सी विधानसभा सीट हैं जहां के लिए भाजपा सपा के विधायक और पूर्व विधायकों को तोड़ने का प्रयास किया है। इसका खुलासा महमूदाबाद से सपा विधायक नरेंद्र सिंह वर्मा ने eye india से किया।
मैं खुद था, मुझे कहा गया कि आप आ जाओ। श्री राधेश्याम जायसवाल जी थे, श्री अनूप गुप्ता थे कि आप आ जाओ, हमारी पार्टी से टिकट ले लो। लेकिन हम सब लोग मजबूत समाजवादी लोग हैं, चाहे राधेश्याम जी हों, चाहे अनूप जी हमारे प्रिय छोटे भाई हैं, राधेश्याम जी हमारे चचा हैं। मैं खुद, हमको वो लोग टिकट दिला रहे थे कि आ जाओ आ जाओ भैया। हमने कहा यार जिला पंचायत मेंबर तो टिकट दिलाए तुम्हारी हैसियत नहीं, और हम लोग उससे बहुत आगे हैं, हमारा एक एक कार्यकर्ता इनसे बहुत आगे है।
सपा विधायक नरेंद्र वर्मा की माने तो उन्हें भी भाजपा ने पार्टी में लाने का प्रयास किया था। दरअसल महमूदाबाद से नरेंद्र सिंह वर्मा छठी बार के विधायक हैं। नरेंद्र वर्मा भाजपा लहर में भी चुनाव जीतने वाले जनपद के इकलौते विधायक हैं। महमूदाबाद विधानसभा सीट पर भाजपा ने 2017 चुनाव में बाहरी प्रत्याशियों के रूप में आशा मौर्य को उतारा था। फिर एक बार आशा मौर्य ही प्रत्याशी के तौर पर भाजपा को ढूंढे मिली हैं। नरेंद्र वर्मा दावा करते हैं कि सदर से पूर्व विधायक राधेश्याम जायसवाल को भी भाजपा ने तोड़ने का प्रयास किया। राधेश्याम जायसवाल सदर विधानसभा सीट से सपा से चार बार विधायक रह चुके हैं। 2017 विधानसभा चुनाव में राधेश्याम जायसवाल को भाजपा के राकेश राठौर ने चुनाव हरा दिया था।
विधायक राकेश राठौर के सपा में जाने के बाद सदर विधानसभा सीट पर मजबूत प्रत्याशी का भाजपा में अकाल सा पड़ गया है। यही कारण है कि अभी तक भाजपा सदर विधानसभा सीट पर प्रत्याशी घोषित नहीं कर सकी है। यही हाल महोली सीट का है। यहां से पूर्व विधायक अनूप गुप्ता को भी भाजपा में लाने का प्रयास हुआ, यह कहना है नरेंद्र वर्मा का। दरअसल 2012 में अनूप गुप्ता महोली से सपा के विधायक चुने गए थे। 2017 में वह भाजपा के शशांक त्रिवेदी से चुनाव हार गए थे। भाजपा का महोली में विधायक होते हुए भी प्रत्याशी घोषित नहीं हो पा रहा है। सीतापुर के चुनाव में हालत जो भी बने, बहरहाल प्रत्याशी घोषित करने में भाजपा अन्य दलों से पीछे होकर रह गई है।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.